जय हिंद दोस्तों, ताइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को फिर से बताने वाले हैं एसएसटी में आपका जो चैप्टर है इकोनॉमिक्स, ठीक है। इकोनॉमिक्स आपका जो चैप्टर है यानी कि अर्थव्यवस्था, इसका जितना भी मोस्ट वीवीआ Objective Question है वो सारा Objective Question लेकर आ गए हैं। अगर अभी तक आप लोग Objective Question नहीं याद किए हैं और सोच रहे हैं कि Objective Question कहाँ से रहेगा, इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थव्यवस्था आपका जो एक चैप्टर है, आप लोगों के पास बुक होना चाहिए। ये आपका एसएसटी में आता है, आप लोगों को पता भी होगा। एसएसटी में आपका क्या आता है, इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थव्यवस्था आपका एक चैप्टर है। इसमें जितना भी मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है चैप्टर वाइज वो सारा कराएंगे। दोस्तों आप लोगों को बता दें कि आप लोगों को पता नहीं होगा कि ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन है ये आखिर एग्जाम में कहाँ से रहता है। जैसे कि आप लोग 2024 में एग्जाम देंगे तो इसमें ऑब्जेक्टिव कहाँ से रहेगा। दोस्तों आप लोगों को बता दें ऑब्जेक्टिव कहाँ से रहता है। देखिए ये रहता है आपका एनसीईआरटी बुक से। कहने का मतलब मेरा ये है कि अगर आप एनसीईआरटी क्वेश्चन बना लेते हैं, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो या लॉन्ग शॉर्ट क्वेश्चन कोई भी हो, तो आपका 90% क्वेश्चन जो है यहीं से लड़ जाएगा और आपका तैयारी भी बेहतर हो जाएगा। अगर आप एक कमज़ोर स्टूडेंट हैं और अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं और सोच ही रहे हैं कि पढ़े तो क्या पढ़ें, और आपको हम वही पढ़ाएंगे जो 2024 एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, जो स्टूडेंट पहले से पढ़ लिए हैं उनके लिए एक टेस्ट हो जाएगा और साथ ही साथ उनका एक रिवीजन का क्लास हो जाएगा, ठीक है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए और देखिए कि 2024 में जो है किस तरह से आपका Objective Question पूछा जाएगा। क्लियर है ना? चलिए, तो जो स्टूडेंट पहले से पढ़े हैं मेरे साथ साथ जवाब दीजिएगा और देखिएगा कि आप लोग कितना तैयारी कर चुके हैं, ठीक है ना। चलिए, आपका टेस्ट चालू है। तो आपका इकोनॉमिक्स का पहला चैप्टर है अर्थव्यवस्था एवं इसके विकास का इतिहास। ये आपका एक चैप्टर है, पहला चैप्टर। अब आइए इसमें आपका पहला क्वेश्चन क्या है और इस चैप्टर से देखिए कि 2024 में किस तरह का ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, ठीक है ना। तो पहला क्वेश्चन है कि इनमें इनमें किसको प्राथमिक क्षेत्र भी कहा जाता है। काफी इंपॉर्टेंट सवाल है। प्राथमिक क्षेत्र किसको कहा जाता है, बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है। कमजोर से कमजोर स्टूडेंट जरूर इस वीडियो को देखें, दबा के शेयर कर दीजिए दोस्तों में, ठीक है। एक साथ पढ़ने का मजा ही कुछ अलग है, ठीक है ना। चलिए, तो किसको जो है प्राथमिक क्षेत्र भी कहा जाता है दोस्तों, याद रखिएगा। प्राथमिक क्षेत्र जो होता है हमारा वो कृषि क्षेत्र होता है। क्या होता है? कृषि क्षेत्र होता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एक एक चीज को आराम से समझते चलिए, सारा चीज आप लोगों को समझ में आ जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है कि इनमें कौन से देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है। ध्यान दीजिए, मिश्रित अर्थव्यवस्था है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। याद रखिएगा दोस्तों, मिश्रित अर्थव्यवस्था वाला देश जो है वो हमारा रूस है। क्या है? सॉरी, रूस नहीं है, भारत है। क्या है? भारत है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है ना, समझ रहे हैं ना बात को। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर रहेगा आपके सामने क्वेश्चन नंबर तीन।
बोला गया कि भारत में योजना आयोग का गठन जो है ये कब किया गया था? ये भी आपका बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, टिक कर लीजिएगा। योजना आयोग का गठन दोस्तों याद रखिएगा ये आपका हुआ था 15 मार्च 1950 ईस्वी को। कब हुआ था? 15 मार्च 1950 ईस्वी को। दोस्तों देखिए इसमें हम ज़्यादा क्वेश्चन नहीं लेकर आए हैं, चैप्टर वाइज आपको एनसीईआरटी का निचोड़ दे रहे हैं, ब्रह्मास्त्र है ये, अगर एक बार पढ़ लेते हैं तो आपका ऑब्जेक्टिव इससे बाहर नहीं लड़ेगा। ध्यान रहे दोस्तों, आप लोगों को रिवीजन करना है, दबा के दोस्तों में शेयर करना है, आप लोग अपने तरफ से 100% तैयारी में लगे रहिए, ठीक है। चलिए आपका चौथा क्वेश्चन है कि जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है, मतलब जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है तो यह देश कहलाता है, यह देश क्या कहलाता है जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है? दोस्तों ध्यान रखिएगा ये आपका विकसित कहलाता है, विकसित देश कहलाता है। क्या कहलाता है? विकसित देश। और आप भी समझ सकते हैं जिस देश में आय अधिक हो तो वहाँ का विकास ज़्यादा होगा, नहीं होगा, इसलिए उसको हम क्या कहेंगे? विकसित देश कहेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पाँच है कि इनमें से किसे पिछड़ा राज्य कहा जाता है? पिछड़ा राज्य किसे कहा जाता है? ये भी आपका बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है और टिक कर लीजिएगा। ध्यान दीजिए दोस्तों, पिछड़ा राज्य कहते हैं बिहार को। किसको कहते हैं? बिहार को। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है ना? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए दोस्तों आप लोगों को बता दें, देखिए बताने के लिए तो हम चैप्टर वाइज आपको 100 से 150 क्वेश्चन दे देंगे, लेकिन हमको केवल वही पढ़ना है, हमको विद्वान नहीं बनना है, ठीक है। हमको एग्जाम में अच्छा मार्क्स लाना है, सही या गलत पहले वो बताइए। हमको अच्छा मार्क्स लाना है तो अच्छा मार्क्स लाने के लिए हमको केवल वही पढ़ना है दो, 2024 के लिए सेलेक्टेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को हम बता रहे हैं, आप लोग बिंदास होकर तैयारी कीजिए, ठीक है। आपका एग्जाम का जो रिजल्ट है ना, वो रिजल्ट काफ़ी शानदार आएगा। छठा क्वेश्चन है कि शेयर बाजार की नियामक संस्था है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, शेयर बाजार की जो नियामक संस्था होती है वो होती है एस ई बी आई। क्या होता है? C B, S E B I, ठीक है, सी बी होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात कि भारत में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? भारत में बोला गया है किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय यानी पर व्यक्ति आय जो है सबसे कम है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा बिहार। बिहार में जो है ये प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है। तो साथ में आप लोग भी जवाब दीजिए जो पहले से पढ़े हैं, जिनको लग रहा है कि हम चैप्टर वाइज पढ़ चुके हैं, सही है, अगर पढ़ लिए हैं अच्छी बात है। तो आप लोग यहाँ पर एक टेस्ट आपका चल रहा है, अगर यहाँ पर आप लोग अगर जवाब देंगे तो आपका टेस्ट हो जाएगा और इस तरह से आपका जो भी पढ़ा हुआ है वो सही ढंग से स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिए यहाँ पर, तो आप लोग साथ साथ में जवाब जरूर दीजिए, ठीक है, बहुत फायदा है आप लोगों का इसमें।
भारत में नीति आयोग की स्थापना हुई, ध्यान दीजिए दोस्तों, भारत में जो नीति आयोग की स्थापना हुई थी, ध्यान रखिएगा, ये आपका हुआ था 2015 में। कब हुआ था? 2015 में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए जो नए स्टूडेंट हैं वो केवल वीडियो को देखते रहिए, आराम से देखिए, सुनिए, और बिल्कुल आप लोगों को ऑब्जेक्टिव के लिए टेंशन नहीं लेना है। आप लोग टेंशन मुक्त रहिए, सारा क्वेश्चन करा देंगे आप लोगों को, एग्जाम तक मेरे साथ बने रहिए, ठीक है। और क्वेश्चन तो वही देंगे जो इंपॉर्टेंट है 2024 के लिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट है 2024 के लिए, और जो 100% लड़ेगा, ध्यान दीजिए, जो 100% लड़ेगा वही क्वेश्चन कराएंगे आपको, ठीक है। चलिए एकदम लड़ेगा, यहाँ से टेंशन नहीं लेना है। मिश्रित अर्थव्यवस्था का राष्ट्र है, ध्यान दीजिए, मिश्रित अर्थव्यवस्था का जो राष्ट्र है वो क्या है? तो ये आपका हो जाएगा भारत है। मिश्रित अर्थव्यवस्था हमारा भारत में है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 10 है, बोला गया है कि भारत के पड़ोसी देशों में किस देश का प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है। अब देखिए काफी शानदार क्वेश्चन है, यहाँ पर बोला गया है कि भारत के पड़ोसी देश में किस देश का प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है, नहीं ध्यान दीजिए, तो बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा, वो हो जाएगा श्रीलंका। क्या हो जाएगा? श्रीलंका, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि गरीबी कैंसर रोग की तरह है। देखिए ये बात सही है, गरीबी कैंसर रोग की तरह है। आप लोगों को बता दें कि जो लोग गरीब हैं, जिनके पास छत नहीं है रहने के लिए, जो सड़क पर रह रहे हैं, उनका जीवन जो है ना एक मृत्यु से भी कठिन है। मर जाना एक अलग चीज़ है, लेकिन तड़प के मरना आप समझ सकते हैं, ये बहुत ही घटिया चीज़ होता है, ठीक है। लेकिन क्या करें, सबका नसीब है, किस्मत है, जो जिसके किस्मत में जो लिखा है वो उस तरह से चल रहा है, विधि का विधान है, उसको ना तो हम बदल सकते हैं ना कोई। लेकिन हम लोग अगर चाहें तो इस चीज़ को सुधार कर सकते हैं। कोई गरीब लोग हैं तो अगर रास्ते में हैं तो अमीर लोग क्या करते हैं, देखिए ध्यान दीजिए, ये सच्चाई है, आप लोगों को बुरा लगे तो कोई बात नहीं, लेकिन हमको बोलना पड़ता है। जो गरीब लोग हैं रास्ते में भूख से बिलख रहे हैं, रहने के लिए छत नहीं है, कपड़े नहीं है, एक वक्त का रोटी रोटी नहीं है उसके पास, एक वक्त का रोटी नहीं है। अमीर लोग अपना फोर व्हीलर लेकर, चार पहिए वाला बाइक लेकर एकदम सेंट मारकर निकल जाते हैं। बहुत सारे रुपए हैं इनके पास, तो इतने रुपए हैं कि अपने अभी के वर्तमान के समय में जितना खाएंगे ना, उससे चार गुना या दस गुना कह लीजिए एक्स्ट्रा रुपए सब एक्स्ट्रा लेके चलते हैं। लेकिन जो लोग गरीब हैं, रोड पर बैठे हुए हैं, बहुत ही कम लोग हैं जिनके अंदर गरीबी क्या होता है ये मालूम रहता है, वही व्यक्ति उनके लिए एक वक्त का रोटी, देखिए एक वक्त का रोटी अगर आप देते हैं तो समझिए आप उनके लिए भगवान हैं।
हम इस तरह से अगर चाहें तो अगर आप एक वक्त की रोटी दे दें, हम भी एक इसी तरह से मान लीजिए रेगुलर चलता रहे तो कहीं ना कहीं उनके अंदर सुधार आ जाएगा। और आप लोग जो अमीर लोग हैं उनके अंदर ये चीज़ नहीं होना चाहिए, भेदभाव वाला चीज़ कि वो गरीब है उसके शरीर में हम टच नहीं करेंगे। देखिए वो भी इंसान है, बट प्रॉब्लम ये है कि आप अमीर घर में पैदा लिए हैं और उनका जो है जन्म एक गरीब परिवार में हुआ है, ठीक है ना। तो ये भेदभाव नहीं होना चाहिए। हेल्प कीजिए, जो रोड सड़क पर घूमते रहते हैं उनको कुछ हेल्प कर दीजिए जिससे उनका जीवन अच्छा गुजर जाए। आइए यहीं यहाँ पर बोला गया है कि गरीबी कैंसर रोग की तरह है, किसने कहा? दोस्तों ध्यान रखिएगा ये बात अर्थशास्त्री कुजनेट ने कहा था। ये भी शानदार लाइन है कि गरीबी जो है कैंसर रोग की तरह है, किसने कहा? अर्थशास्त्री कुजनेट, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों बारह है, ध्यान दीजिएगा। देखिए आप लोगों को बेफिक्र रहना है ऑब्जेक्टिव के लिए, जैसे सब्जेक्टिव चलेगा वो भी कंप्लीट कर देंगे और सेलेक्टेड क्वेश्चन बताएंगे जो पूछा जाएगा, ठीक है। देखिए द्वितीय क्षेत्र कहा जाता है, द्वितीय क्षेत्र किसे कहा जाता है, ध्यान दीजिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपका बोर्ड मॉडल है। देखिए दोस्तों द्वितीय क्षेत्र कहते हैं हम उद्योग को, किसको कहते हैं? उद्योग को, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला हमारा है तेरह नंबर, किस क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र कहा जाता है? देखिए तृतीय क्षेत्र है, वहाँ द्वितीय क्षेत्र था। तृतीय क्षेत्र याद रखिएगा ये सेवा क्षेत्र जो है ये हमारा क्या है, ये हमारा तृतीय क्षेत्र है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, याद रखिएगा। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन हुआ, ध्यान दीजिए राष्ट्रीय विकास परिषद का जो गठन हुआ था ये कब हुआ था, और ये भी आपका बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, ठीक कर लीजिएगा। ध्यान दीजिएगा कि राष्ट्रीय विकास परिषद का जो गठन हुआ था दोस्तों ये आपका हुआ था उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि भारत की प्रथम जो है पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था, ये भी आपका बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, टिक कर लेना है। देखिए बहुत सारा क्वेश्चन इसमें ऐसा है जो पूछा गया है पिछले वर्ष और बिहार बोर्ड में आपको अक्सर देखने को मिलेगा। बिहार बोर्ड में आपको अक्सर ऐसा क्वेश्चन देखने को मिलेगा मिलेगा जो बार बार रिपीट करता है, ठीक है। बहुत सारा ऐसा क्वेश्चन है, आप भी समझ सकते हैं, एक बुक से हर साल कितना क्वेश्चन रहेगा उसी क्वेश्चन को आगे पीछे करके दिया रहता है। तो भारत की जो पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था दोस्तों याद रखिएगा ये आपका था उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आइए आपका जो है इकोनॉम इकोनॉमिक्स का यानी कि अर्थव्यवस्था का ये आपका दूसरा अध्याय है और ये है आपका राज्य एवं राष्ट्र की आय, मतलब राज्य की और राष्ट्र दोनों की आय के बारे में बोला गया है। शानदार क्लास है, देखिए कि इस चैप्टर से किस तरह का Objective Question पूछा जाएगा 2024 में। आइए मेरे साथ जवाब दीजिए एक एक क्वेश्चन का, फिर देखते हैं कि आप लोग का कितना सही होता है अंत में। देखिए पहला क्वेश्चन है कि सन 2008 से 9 के अनुसार भारत की जो औसत प्रति व्यक्ति आय है वो कितनी थी या है, ये कह सकते हैं थी, ये कह सकते हैं, ठीक है। तो आपके सामने ऑप्शन भी दिया गया है, तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा पच्चीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये जो है ये प्रति व्यक्ति आय थी 2008 से 9 के अनुसार। भारत की औसत थी, एवरेज के बारे में यहाँ बोला गया है, ठीक है। औसत प्रति व्यक्ति आय जो थी यहाँ पर आपके सामने दिया गया है पच्चीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों को याद रखना है। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई थी। अब देखिए ये बात किसने बोला है और ये नीति किसने अपनाई थी, ये भी आपका बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है और आप लोग टिक कर लीजिएगा। फूट डालो और राज करो, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये बात जो अपनाई थी ये नीति, ये अंग्रेजों ने अपनाई थी, ठीक है। किसने? अंग्रेजों ने, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है कि बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है, यहाँ पर है लिख लीजिए। तो ध्यान दीजिएगा कि बिहार के जो है किस जिले के बारे में पूछ रहा है, बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है, तो बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा पटना। क्या हो जाएगा? पटना, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला है कि गरीबी गरीबी को जन्म देती है, यह कथन है, यह कथन किसका है दोस्तों? गरीबी जो है गरीबी को जन्म देती है, तो बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा रेगनर नर्क नक्स का, ठीक है, रेगनर नक्स का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये बात गरीबी गरीबी को जन्म देती है, ये रेगनर नक्स ने कहा था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव है, राष्ट्रीय आय के अंतर्गत शामिल है। राष्ट्रीय आय के अंतर्गत क्या-क्या शामिल है, तो देखिए आपके सामने ऑप्शन है वस्तुओं एवं सेवाओं का मूल्य, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखिए, आराम से देखिए, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, चैप्टर से जो इंपॉर्टेंट है वही क्वेश्चन लेकर आए हैं। अगर आप भी अपने बोर्ड एग्जाम 2024 में टॉपर बनना चाहते हैं, आपका सपना है कि हम टॉपर बने, अपना नाम रोशन करें, अपने माता-पिता का नाम रोशन करें, तो आपको वही क्वेश्चन पढ़ना है जो सेलेक्टेड क्वेश्चन है। टॉपर भी इसी तरह से पढ़ते हैं, ठीक है, उनके अंदर कॉन्फिडेंस रहता है, ठीक ना, और उनका जो स्टडी है ना वो थोड़ा अपने तरीके से रहता है, तो आप भी अपने हिसाब से तैयारी में लगे रहिए, ठीक है, कम पढ़िए लेकिन पढ़ते रहिए। कुल उत्पादन एवं उत्पादन में किए गए खर्च का अंतर कहलाता है, यानी कि कुल उत्पादन यानी टोटल आपका जो अर्निंग है वो, और उत्पादन किए गए खर्च का, उत्पादन में किए गए खर्च का, जो उत्पादन किए उसमें जो खर्च करते हैं उसका अंतर क्या कहलाता है दोस्तों? देखिए उसका जो अंतर है वो कहलाता है शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। क्या कहलाता है? शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला है कि प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत निम्न में से किसे शामिल किया जाता है? प्रत्यक्ष कर में किसे शामिल किया जाता है दोस्तों? ध्यान रखिएगा आयकर को। किसको? आयकर को, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है कि दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगाया था? देखिए आपके सामने ऑप्शन दिया गया है, ये अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में दादा भाई नौरोजी ने राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार की आय में सर्वाधिक योगदान होता है किस क्षेत्र का? ध्यान दीजिए, बिहार की आय जो है वो सर्वाधिक योगदान होता है, सर्वाधिक योगदान जो होता है वो किस क्षेत्र का होता है? ध्यान दीजिएगा, वो होता है आपका सेवा क्षेत्र का। किस क्षेत्र का? सेवा क्षेत्र का। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए, काफी देखिए ये इतना क्वेश्चन काफी है आप लोगों के लिए। इसमें आप लोगों को ऐसा नहीं है कि हम खत्म कर दिए हैं, आपका क्वेश्चन बैंक चलेगा, ठीक है, आपका क्वेश्चन बैंक भी चलेगा और उसके बाद आपका एक टेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग पहले तैयारी तो कर लीजिए, उसके बाद तो टेस्ट दीजिएगा ना। तो देखिए पहले आपको तैयारी करना है, फिर उसी से क्वेश्चन बैंक करवाएंगे और वहाँ आपको मिल जाएगा टेस्ट का ऑप्शन, फ्री में आपको टेस्ट करवाएंगे। देखते हैं कि आप लोग का तैयारी कैसा रहता है। देखिए बोला गया है कि गरीबी के कुचक्र की धारणा किसने दी? देखिए आपके सामने ऑप्शन दिया गया है, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा आपका रेगनर नर्कस। क्या हो जाएगा? Ragnar Nurkse, option number D हो जाएगा, ठीक है। चलिए इससे पहले भी हम आपको नर्कस वहाँ पर बो, बोलना चाहते थे, लेकिन वहाँ पर नक्श लिखा गया था, उसको सही कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि बिहार की अर्थव्यवस्था में प्राथमिक क्षेत्र का मुख्य अंग क्या है? बिहार के बारे में बोला गया है, ध्यान दीजिए, बिहार की अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक क्षेत्र जो है वो क्षेत्र का मुख्य अंग क्या है? देखिए बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा कृषि। क्या हो जाएगा? कृषि, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय आय का अर्थ है, राष्ट्रीय आय का अर्थ क्या होता है दोस्तों? देखिए राष्ट्रीय आय का अर्थ होता है उत्पादन के साधनों की आय। क्या होता है? उत्पादन के साधनों की आय, ये जो है हमारा राष्ट्रीय आय होता है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? भारत में पूछा गया है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा कि भारत में जो प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है वह आपका है गोवा का। कहाँ का है? गोवा का, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देखिए आज का आपका लास्ट क्वेश्चन है इकोनॉमिक्स का, दूसरा चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन, भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है। भारत में जो वित्तीय वर्ष कहा जाता है दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ये कहा जाता है एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक। ये जो आपका एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक जो दिनांक दिया गया है, ठीक है, ये आपका क्या कहलाता है? ये आपका कहलाता है वित्तीय वर्ष, ठीक है। तो इस तरह से आपका दो चैप्टर कंप्लीट हो गया इकोनॉमिक्स का, और उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे। समझ गए हैं तो एक बार आप लोग क्या कीजिएगा कि इसका रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है, घर पर बैठकर। अगर आप लोग नाइट में देख रहे हैं तो पूरा कंप्लीट देखकर सोइएगा। सुबह आपको क्या करना है, रिवीजन करना है। सुबह एक बार रिवीजन कर लेना है और बीच-बीच में आपको देखते रहना है, क्लियर है ना।
और अपने तैयारी में लगे रहिए। आप अपने तरफ से 100% ईमानदारी से तैयारी कीजिए। रिजल्ट के बारे में आप लोगों को नहीं सोचना है। आपका तैयारी जिस तरह से होगा आपका रिजल्ट भी उसी तरह से आएगा, ठीक है ना। चलिए, तो जितना तैयारी बेस्ट रहेगा उतना बेस्ट आपका रिजल्ट आएगा। इसके लिए आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है, केवल आप लोगों को तैयारी करना है। सब्जेक्ट पहले खत्म कर लीजिए, फिर आगे हम बातें करेंगे कि कैसे आप लोगों को क्या करना है। क्लियर है ना। चलिए, आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है कि अगर आप भी स्टडी से रिलेटेड मोटिवेशनल वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे insta I D X Y Z motivational पर जाइए, एक्स वाई जेड मोटिवेशनल, ठीक है, फैक्ट आप लोगों को सर्च करना है। वहाँ पर आपको स्टडी से रिलेटेड एक से एक शानदार आप लोगों को मोटिवेशनल वीडियो मिल जाएगा। आप वहाँ से वीडियो देखिए और अपने रियल लाइफ में उसको यूज कीजिए, ठीक है, और वहाँ से कुछ सीखिए। क्लियर है ना। चलिए, तो जो स्टूडेंट नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली सभी वीडियो आप लोगों के पास पहुंचता रहे और इसी तरह से आप लोग तैयारी करते रहें, ठीक है। चलिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।